Hello everyone, welcome back to my YouTube channel आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे AIB 17 के latest updates की तो जैसा कि आप जानते हैं AIB 17 की registration की आखरी तारीख जो है 18 जनवरी तक थी तो फिलहाल तारीख बढ़ाया नहीं गया है आखरी तारीख 18 जनवरी तक थी जो की खतम हो गई है आज फिस पेमेंट की आखरी दिन है आज आप जो लोग भी पेमेंट नहीं किया है फिस का वो फिस पेमेंट कर दें उसके बाद से AIB 17 admit card verification process सुरू होगा उसमें जो भी correction है आप से उसको सही कराया जाएगा तो अब AIB 17 में admit card का correction और उसका verification कैसे करेंगे उसी बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक बार फिर से आप सभी से request है अगर चैनल पे first time विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe कर लिजिए बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए ताकि जो भी वीडियो में upload करूँ उसकी latest notification आपको मिलती रहे तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं जो BCI ने जो अपनी notification निकाली थी AIB 17 को उसको हम लोग देख लेते हैं तो यहाँ पे देखिए जैसा कि आपको पता है कि जो online registration की तारीक थी 16 जनवरी निर्धारित की गई थी लेकिन उसको बढ़ा करके 18 जनवरी तक किया गया था तो वो date भी निकल गई है यानि की online registration अब close हो गया है अब जो है payment का जो है आखरी date है वो 19 जनवरी यानि की आज तक है आज तक जो भी लोग खाम भर चुके हैं registration कर चुके हैं वो फिस payment कर दें अन्य था वो exam में बैट नहीं पाएंगे उसके बास ने आपके देखिए तीसरा लिखा है यहाँ पे तो online link activation date for admit card verification process is from यानि की जो online link है admit card verification process की वो 21 जनवरी से जो है open हो जाएगी और 25 जनवरी तक आप जो है आपके admit card में जो भी correction है उसको correct कर सकते हैं उसको सही कर सकते हैं तो अब जो लोग भी farm भर चुके हैं फीस पेमेंट कर चुके हैं उनमें जो भी correction है 21 से 25 के बीच वो correction को ठीक कर सकते हैं उसके बास से फिल से उसको verify करते हुए जो है 30 तारिक से जो है 3 फरवरी तक आप admit card जो है download कर सकते हैं online और जैसा कि आपको पता है कि 5 फरवरी परिच्छा गीतिती रखी गई है जो कि अभी भी tentative है यानि कि अभी भी confirm नहीं है कि 5 फरवरी को ही होगी या date को आगे बढ़ाया जाएगा तो कुछ भी possibilities संभव है कुछ भी हो सकता है हो सकता है date आगे बढ़ा दी जाए या हो सकता है 5 फरवरी को ही परिच्छा करा ली जाए तो जो भी जिन लोग का admit card में correction करना है वो link 21 तारिक से open हो जाएगी 21 से 25 के बीच आप उसमें correction कर सकते हैं जो भी कमिया आपके farm में थी उसको दूर कर सकते हैं उसके बाद से 30 तारिक से आपका admit card upload हो जाएगा उसको अपना registration number डाल करके आप डाउनलोड कर सकते हैं तो इस तरीके से जो भी लोग farm भर चुके हैं ज्राइश्टेशन करा चुके हैं आज fees payment की आखरी date है आप लोग जो है payment कर लीजिए उसके बाद से जैसे ही correction की link open होगी verification process शुरू होगा उसके बारे में जैसे ही link activate होगा हम इसी channel के माध्यम से आप सभी को उस बारे में सूचना देंगे कि link activate हो गया है आप जो भी correction करना है उसको जो है आप correct कर लीजिए तो channel से जुड़े रहिए और साथी साथ आपके जो भी प्रसन है प्रसनों को पूछिए जो भी problems है उसको भी आप लोग comment box में लिख सकते हैं हर एक comments को मैं पढ़ता हूँ proper reply भी देता हूँ और साथी साथ आप लोगों से request है गुजारिश है कि channel पे पहुंच रहा है वीडियो को देख रहा है तो वीडियो पे like करिए comment करिए और साथी साथ channel को अधिक सदिक share करिए तो मिलते है next video में धन्यवाद